कितना सुन्दर कहा है सोंबार का उद्यापन कर लो एकादशी का उद्यापन कर लो सकरानती का उद्यापन कर लो अधिकमास का उद्यापन कर लो छट का उद्यापन कर लो तीच का उद्यापन कर लो चतुडधी का उद्यापन कर लो तुमारी मर्जी पड़े जितने ब्रत हो उसके उद्यापन करो पर सास्त्र कहता है उस उद्यापन में घर के लोगों को नहीं गिना जाता उस उद्यापन में सोभाग्यवत्ती माताएं जो तुमारे नगर की हो मोहले की हो जो तुमारे परिवार की नहीं दूसरी हो उनको उस उद्यापन में गिरो गिनो उसका परिवार वाले तो जिन्दगी भर खाते रहते हैं, तुमारे यहां हर कभी आ जाते हैं, तुम उनको भुला भी लेते हो, खिला भी देते हो, दे भी देते हो, परिवार को दिया दान नहीं कहलाता, जब दूसरी कोई सोभाग्यवती नारी तुमारे यहां उध्यापन में भो व्मटी जी को inदिट र हमने अमारी चार जेठानी है चारों को आमने अध्यापन में जिन लिया हमारी पाउच देवरानी है हमने फांचोस्त अध्यापन में दिन लिया हमारे काका जी की जो लड़कियां है हमारी जी ठानी आदिक जो वे उनकी बववें हैं हमने उनको भी उद्ध्यापन में गिर लिया ये उद्ध्ध्यापन नहीं लगता उद्ध्यापन हम जब दूसरे को देते हैं कई पुराण में लिखा है कि बेटी को आप कुछ देते हो तो दान कर लाता है शुमाहा पुराण की कथा करती है बेटी कभी तुमसे दान नहीं लेती बेटी तुमारे घर में आती है तो अपना हक लेकर जाती है हिस्सा लेकर जाती है दान कभी ने कर नहीं जाती है अगर एक दिन आगई ना काले कोड़ वाले को लेके फाइल माइल सब लेके उस दिन फिर तुम जी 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 करते रहो एक साड़ी देकर कभी ऐसान मत मानों कि हमने बेटी को कुछ दे दिया हमने बेटी को कुछ प्रदान कर दिया हमने दान दे दिया बेटी कभी दान नहीं लेती बेटी तो खुद दान में जाती है उसको हमारे सनातन धरम में कन्या दान कहते हैं बेटी तो खुद दान में जा तए हमने बेटी को जे समान दे दिया दान कर दिए स्यमाहपुरान कती ना ना आप दूसरे को दिया गया दान है डूसरे को प्रदान किया अपढ़नहै अपने कर यू नहीं लगता बेहन बेटी हो तब सब्सकोलों मना नहीं हम मना नहीं कर रहे हैं भांजी है तो उसको दो मना नहीं कर रहा है अपनों का क्यों नहीं लगता देवरानी को दिया यह जठानी को दिया उसका क्यों नहीं लगता क्योंकि आपस में तुम आज खिला दोगी अगर उद्यापन में तुम थोड़ा वत पाउं भी पढ़ लोग तो ये पुन्य कहां से लग गया, ये दान कहां से लग गया दान अनायासी होता है